हेलो बच्चों बच्चों आप सभी का मेरे चैनल पर स्वागत है। मैं आज आपको 17 चैप्टर झाँसी की रानी कविता के प्रश्न उत्तर समझा रही हूँ। आपको मेरे चैनल पर आपकी बुक के दूसरे चैप्टर्स के वीडियो भी मिल जाएंगे, आप प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हो। तो चलो मैं शुरू करती हूँ। सबसे पहला क्वेश्चन देखिए, राजवंशों ने भ्रकुटी क्यों तानी थी? तो इसका आंसर देखिए, अंग्रेजों की गुलामी से तंग होकर राजवंशों ने क्रोध में आकर भ्रुकुटी तानी थी। सेकंड क्वेश्चन देखिए, लक्ष्मीबाई किसकी मुंह बोली बहन थी? तो इसका आंसर देखिए, लक्ष्मीबाई नाना साहब की मुंह बोली बहन थी। थर्ड क्वेश्चन देखिए, लक्ष्मीबाई को किसकी गाथाएं मुंह जवानी याद थी? तो इसका आंसर देखिए, लक्ष्मीबाई को वीर शिवाजी की गाथाएं मुंह जवानी याद थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, लक्ष्मीबाई के प्रिय खेल क्या थे? तो इसका आंसर देखिए, नकली युद्ध, व्यू की रचना, सैन्य घेरना, दुर्ग तोड़ना लक्ष्मीबाई के प्रिय खेल थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कविता में चित्रा, अर्जुन और शिव भवानी का उल्लेख किसके लिए हुआ है? तो इसका आंसर देखिए, कविता में चित्रा, अर्जुन और शिव भवानी का उल्लेख इसलिए हुआ है क्योंकि भवानी शक्ति की देवी है जिन्होंने शिव को पाया था। उसी प्रकार चित्रा जो योद्धा थी और पुरुषों के समान शूरवीर थी, उन्होंने अर्जुन से विवाह किया था। लक्ष्मीबाई भी उन्हीं के समान वीरांगना थी जिनका विवाह गंगाधर राव से हुआ था। कवयित्री इन प्रसंगों द्वारा भवानी, चित्रा और लक्ष्मीबाई के बीच शक्ति रूप की समानता दर्शाना चाहती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, रानी के विधवा होने पर डलहौजी क्यों खुश हो गया? तो इसका आंसर देखिए, अंग्रेजों का गवर्नर जनरल लॉर्ड डलहौजी एक एक करके भारत की रियासतों को अंग्रेजी हुकूमत में मिला रहा था। ऐसे में निसंतान गंगाधर राव की मृत्यु के बाद झांसी का शासन अपने आप मिल जाने के कारण डलहौजी खुश हो रहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कविता में भारत को बूढ़ा क्यों कहा गया है? तो इसका आंसर देखिए, कविता में भारत को बूढ़ा इसलिए कहा गया है क्योंकि भारत कई वर्षों की गुलामी सहते सहते जर्जर हो गया था। यहाँ के उद्योग धंधे, दस्तकारी प्रथा, खेती बाड़ी आदि बुरी अवस्था में थे, जिस कारण कवयित्री ने उसी समय के भारत को बूढ़ा कहा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हुरोस के आने के बाद रानी पर कौन सा संकट घिर आया? तो इसका आंसर देखिए, हुरोस के आने के बाद रानी चारों तरफ से अंग्रेजी सेनाओं से घिर गई थी और सामने नाला आने से संकट और बढ़ गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, रानी लक्ष्मीबाई और लेफ्टिनेंट वॉकर का युद्ध कहाँ हुआ और उसका क्या परिणाम रहा? तो इसका आंसर देखिए, रानी लक्ष्मीबाई और लेफ्टिनेंट वॉकर का युद्ध झांसी के मैदान में हुआ और रानी लक्ष्मीबाई की तलवार से जख्मी होकर वह युद्ध क्षेत्र से भाग खड़ा हुआ।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, लक्ष्मीबाई मर्द बनी मर्दानों में कवयित्री ने लक्ष्मीबाई को मर्द क्यों कहा है? तो इसका आंसर देखिए, लक्ष्मीबाई को कवयित्री ने मर्द इसलिए कहा है क्योंकि वह नारी होकर भी मर्दों की तरह युद्ध क्षेत्र में अस्त्र शस्त्र चला रही थी। उनके बार के आगे कोई नहीं टिक पा रहा था। उनमें मर्दों की भांति शौर्य और निर्भीकता थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, लक्ष्मीबाई को सिंगनी क्यों कहा गया है? तो इसका आंसर देखिए, लक्ष्मीबाई को सिंगनी उसकी शूरवीरता के कारण कहा गया है। वह सिंगनी की भांति अंतिम समय तक युद्ध करती रही। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, लास्ट कविता के आधार पर लक्ष्मीबाई के लिए पांच विशेषण लिखिए। तो इसका आंसर देखिए, विशेषण कौन कौन से वे देखिए, मर्दानी, वीरांगना, साहसी, दृढ़ निश्चय, देशभक्त। आशा करती हूँ कि आपको सारे question answer समझ में आ गए होंगे। धन्यवाद।